हेलो, गुड आफ्टरनून दोस्तों। और आज हम बात करेंगे कि इस microprocessor के अंदर हमारा नेक्स्ट टॉपिक इंटरप्ट के बारे में। हमने पिछले टॉपिक में भी इंटरप्ट के ऊपर चर्चा की थी, वहाँ भी हमने हार्डवेयर इंटरप्ट के बारे में बात की थी। आज हम कंप्लीट बात करेंगे कि इंटरप्ट क्या होते हैं, हार्डवेयर इंटरप्ट क्या होते हैं, सॉफ्टवेयर इंटरप्ट क्या होते हैं, वेक्टर इंटरप्ट क्या होते हैं, है ना, नॉन वेक्टर इंटरप्ट क्या होते हैं, मास्केबल इंटरप्ट क्या होते हैं, नॉन मास्केबल इंटरप्ट क्या होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि भाई इंटरप्ट होता क्या है। तो इंटरप्ट क्या होता है, इंटरनल और एक्सटर्नल सिग्नल होते हैं विच मे डिस्टर्ब और alter the sequence of execution of processor. ये आपको समझ में आ गया, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं कि भाई इंटरप्ट आर क्लासिफाइड, उनको इंटरप्ट को हम तीन तरह से क्लासीफाई कर सकते हैं। एक होता है हमारा हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर इंटरप्ट, दूसरा हमारा होता है maskable and non maskable interrupt, तीसरा हमारा होता है vector and non vector interrupt. <coughs> Sorry. तो सबसे पहले हम बात करें हार्डवेयर इंटरप्ट क्या होता है। हार्डवेयर इंटरप्ट की बात करें तो हार्डवेयर इंटरप्ट हमारा क्या होता है कि अगर किसी भी अगर इंटरप्ट यानी उसको अगर हम फिजिकली क्या कर सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं इनपुट आउटपुट डिवाइस से। अगर हम फिजिकली अगर कनेक्ट कर पा रहे हैं इंटरप्ट को तो उसको हमने क्या नाम दे दिया, हार्डवेयर इंटरप्ट। तो हार्डवेयर इंटरप्ट जो होते हैं हमारे पास में कितने होते हैं, पाँच होते हैं। पाँच में कौन से, इनको प्रायोरिटी वाइज लिख रहा हूँ। एक तो होता है हमारा ट्रैप, एक दूसरा होता है हमारा R S T seven point five, R S T six point five, R S T five point five और लास्ट में हमारा होता है आई एन टी आर। ये हमारे पांचों के पांचों कैसे है, हार्डवेयर इंटरप्ट। तो एग्जाम में कई बार क्या होता है, इनकी जो प्रायोरिटी का ऑर्डर है यही पूछ लिया जाता है। हाईएस्ट प्रायोरिटी होता है हमारा एक नंबर पर ट्रैप, फिर ये R S T seven point five, R S T six point five, R S T five point five और आई एन टी आर. इसी तरह से अब बात करें कि हम सॉफ्टवेयर इंटरप्ट, सॉफ्टवेयर इंटरप्ट यानी जो कि सॉफ्टवेयर के थ्रू जुड़े होते हैं, यानी एक तरह से प्रोग्राम के थ्रू कनेक्ट होते हैं, इनको रिप्रेजेंट करते हैं हम आर एस टी एन से, जहाँ एन की वैल्यू जो होती है वो होती है जीरो टू सेवन, यानी एक तरह से हम इनको कैसे लिख सकते हैं, R S T zero, R S T one, R S T two, है ना, सो ऑन, इस तरह से आर एस टी सेवन। तो ये हमारे क्या है, सॉफ्टवेयर इंटरप्ट। क्या नाम दे दिया हमने इनको, सॉफ्टवेयर इंटरप्ट। तो ये तो हो गया हमारा कि हार्डवेयर इंटरप्ट क्या होते हैं, जो कि फिजिकली कनेक्ट हो सकते हैं इनपुट आउटपुट डिवाइस से, और सॉफ्टवेयर इनपुट जो है नहीं सॉफ्टवेयर के थ्रू कनेक्ट होते हैं। अब बात करते हैं maskable and non maskable interrupt के बारे में। मास्क के मतलब, मास्केबल का मतलब क्या होता है कि ऐसे इंटरप्ट जो जिनको अगर ट्रिगर भी कर दिया है, अगर किसी तरह से हमने सिस्टम में उनको ट्रिगर भी कर दिया, फिर भी उनको इग्नोर किया जा सकता है या अवॉइड किया जा सकता है, है ना, ट्रिगर करने के बाद में भी। और नॉन मास्केबल इंटरप्ट ऐसे होते हैं जिनको अगर एक बार आपने ट्रिगर कर दिया तो फिर इनको कैन नॉट अवॉइड और इग्नोर, कैन नॉट अवॉइड और इग्नोर, ये फिर ये अपना काम करेंगे ही करेंगे। तो हमारे सिस्टम में एक ही हमारे पास में नॉन मास्केबल इंटरप्ट है, वो हमारे एट जीरो एट फाइव में, वो है हमारा ट्रैप। क्या है, ट्रैप। तो ट्रैप क्या है, only N M I, non maskable interrupt in eight zero eight five. तो यहाँ से हमने ये दोनों के अंदर डिफरेंस देख लिया कि भाई मास्केबल इंटरप्ट क्या होता है हमारा, नॉन मास्केबल इंटरप्ट क्या होता है। अब हम बात करते हैं next vector and non vector unit. Vectored input का क्या मतलब होता है, इंटरप्ट का मतलब क्या होता है कि जिसकी पास में स्पेसिफिक एड्रेस लोकेशन हो मेमोरी के अंदर, यानी कोई भी अगर आपके पास में इंटरप्ट है, अगर उसकी लोकेशन पहले से पता है कि ये मेमोरी के अंदर मुझे उस लोकेशन में मिलेगा, तो उसको हमने क्या नाम दे दिया, वेक्टर इनपुट। और जिसकी हमें मेमोरी की लोकेशन नहीं पता उसको हमने क्या नाम दे दिया, नॉन वेक्टर्ड इनपुट इंटरप्ट। ठीक है, तो ये अगर स्पेसिफिक एड्रेस लोकेशन पता है तो वेक्टर्ड, और नहीं पता है तो नॉन इंटरप्ट, नॉन वेक्टर्ड। अभी हम फाइंड आउट भी करेंगे कि इसकी मेमोरी की जो लोकेशन है वो कैसे फाइंड आउट की जाती है। अब हमारे पास में यहाँ से एक जनरली क्या होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इसको, कि यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। वैसे ये चीज़ मैं बता चुका हूँ कि priority of order of interrupt hardware का क्या होता है। तो सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी तो हमारी किसकी होती है, ट्रैप की। उसके बाद में हमारे होती है R S T seven point five. R S T का मतलब क्या होता है, रीस्टार्ट। क्या होता है, रीस्टार्ट। आर एस टी इस तरह से R S T six point five, ये हो गया हमारा R S T five point five, और फिर ये हमारे लास्ट में आई एन टी आर. ठीक है, तो ये हमारे एक तरह से पांच क्या हो गए, हार्डवेयर इंटरप्ट। अब क्या है कि यहाँ से यह क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि इनके अंदर ट्रिगरिंग कौन सी की जाती है। ट्रिगरिंग जहाँ हमने फ्लिप फ्लॉप में पढ़ा था एज ट्रिगर्ड क्या होता है और हमने लेवल ट्रिगर, तो ये जो हमारा ट्रैप सिग्नल है, ट्रैप सिग्नल क्या होता है, ये हमारे दोनों तरह की ट्रिगरिंग करता है। एक ही हमारी लेवल ट्रिगरिंग को भी करता है, यानी अगर सिस्टम में लेवल ट्रिगरिंग दी जाए तो भी ट्रैप सिग्नल यानी नॉन मास्केबल ये जो हमारा होता है इंटरप्ट, ये एनेबल हो जाता है, और एज ट्रिगरिंग से भी इसको एनेबल किया जा सकता है, है ना, edge triggering. R S T seven point five होता है, ये हमारे पास में एक स्पेशली होता है, ओनली एज ट्रिगर्ड होता है। ये क्या होता है, एज ट्रिगर्ड। तो कई बार क्या क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कौन सा लेवल ट्रिगर्ड है कौन सा एज, और ये जो रिमेनिंग थ्री है ये तीनों के तीनों कैसे होते हैं, लेवल ट्रिगर्ड। अब हम इनकी बात करते हैं वेक्टर लोकेशन की, यानी वेक्टर लोकेशन यानी ये मेमोरी के अंदर कहाँ पर स्टोरेज है, यानी मेमोरी के अंदर इनकी लोकेशन कहाँ है। जैसे अगर ट्रैप की बात करें, इसका आप याद भी रखना, इसकी होती है डबल जीरो टू फोर और ये हमारा R S T seven point double zero three C. तो ये हम एक्चुअली लोकेशन इनकी कैसे फाइंड आउट कर रहे हैं उसका भी क्या है, फॉर्मूला है। तो हाउ टू फाइंड, अगर कोई पूछ ले भाई वेक्टर लोकेशन, तो वेक्टर लोकेशन का फॉर्मूला होता है, सपोज करो आपके पास में आर एस टी एन है, एन कुछ भी हो सकता है। अगर उसकी मुझे फाइंड आउट करनी है वेक्टर लोकेशन, वेक्टर लोकेशन, तो उसको क्या करते हैं, एन को मल्टीप्लाई करते थे एट से, एन इंटू एट, ये जो भी रिजल्ट आता है वो होता है आपका डेसिमल में, और इस डेसिमल को आप कन्वर्ट कर लो हेक्स के अंदर, तो ये आपका क्या हो जाएगा, आपका वेक्टर लोकेशन आ जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल अगर बात करें कि कोई नंबर है आपका आर एस टी सिक्स, तो सिक्स को मल्टी अगर करना है मुझे वेक्टर लोकेशन फाइंड आउट करनी है इसकी, तो इसको क्या करूँगा सिक्स इंटू एट, यानी ये फोर्टी एट नंबर मेरे पास में किसमें आ गया, डेसिमल के अंदर। इसको मैं हेक्सागोनल में कन्वर्ट करूँगा तो हेक्स में कन्वर्ट करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, अगर डेसिमल में है तो डिवाइड कर दूंगा थ्री इंटू जीरो यानी सोलह तीन अड़तालीस, तो ये मेरे पास में इसकी लोकेशन क्या आ गई double zero three zero H. तो ये इस तरह से हम किसी भी वेक्टर की क्या कर सकते हैं, किसी भी हम जो इंटरप्ट है उसकी वेक्टर लोकेशन क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। अब हम इसके अंदर बात करते हैं कि हमारा आईएसआर क्या होता है। आईएसआर की फुल फॉर्म भी पूछ ली जाती है एग्जाम के अंदर, इसको बोलते हैं हम इंटरप्ट, interrupt service routine. ये क्या होता है, एक प्रोग्राम होता है। क्या होता है, एक प्रोग्राम होता है। ये प्रोग्राम क्या होता है, जब भी कोई आपका इंटरप्ट आएगा, है ना, इंटरप्ट क्या होगा, एग्जीक्यूट होगा, तब ये हमारा उसके करस्पॉन्डिंग आईएसआर जो है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो ये प्रोग्राम होता है दैट मस्ट बी एग्जीक्यूट, यानी क-, कैसे ये होगा ही होगा, that must be executed in response to a, in response to store it, क्या लिखा मैंने, a program that must be executed in response to an interrupt. जब भी वही कोई आएगा तो उसके रेस्पॉन्स के अंदर ये आईएसआर जो है करस्पॉन्डिंग आईएसआर वो हंड्रेड परसेंट एग्जीक्यूट होगा। उसको हम क्या नाम देते थे, नॉन एज आईएसआर। ठीक है, तो ये सिर्फ आपको पता करने के लिए है, बाकी एग्जाम में कोई डेफिनेशन इसके आपसे नहीं पूछेगा। अब हम बात करते हैं कि कुछ जो इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन होते हैं जो जनरली एग्जाम के अंदर पूछ लिए जाते हैं, उनमें से हमारे इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन जैसे ऐसे तो एक होता है ई वन, ई वन का तो नाम से आप समझ जाते हो भाई enable instruction, enable interrupt sorry. D one होता है तो जैसे सपोज करो आपको अगर देर का instruction E one, E one का मतलब ही क्या होता है, नाम से ई से तो पता पड़ता है एनेबल, और इंटरप्ट की बात हो रही है तो एनेबल इंटरप्ट। इसी तरह से अगर डी वन हो तो वो क्या करता है, डिसेबल कर देता है, डिसेबल इंटरप्ट। इसी तरह से सिम, इनकी तो फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछ ली जाती है, सिम का मतलब क्या होता है और रिम का मतलब क्या होता है, और जिसमें भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये हमारे पास रिम है। तो सिम क्या काम करता है, सिम की फुल फॉर्म होती है पहले तो सेट इंटरप्ट मास्क। तो ये काम में क्या आता है, ये काम में आता है कि यूज टू मास्क the interrupt, या तो क्या करेगा इंटरप्ट को मास्क करने के काम में आएगा और मेक देम अवेलेबल, तो यह उनको अवेलेबल शो करने के काम में आएगा। तो ये जनरली इतना नहीं पूछा जाता जितना ये पूछा जाता है रीड का रीड इंटरप्ट मास्क। ये क्या बताता है, स्टेटस ऑफ पेंडिंग इंटरप्ट बताता है। क्या करता है, स्टेटस ऑफ पेंडिंग इंटरप्ट। तो एग्जाम में यहाँ से पूछा जाता है पेंडिंग इंटरप्ट का जो स्टेटस है वो कौन बताता है। तो स्टेटस ऑफ पेंडिंग इंटरप्ट कौन शो करता है, हमारा रिम। तो ये जो हमारा क्वेश्चन, ये इंटरप्ट के बारे में स्पेशल नॉलेज है या कंप्लीट इंटरप्ट के बारे में इतना ही है, इससे ज़्यादा हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं पूछा जाता है। तो एक बार हम वापस देख लेते हैं कि आज हमने क्या क्या पढ़ा है। हमने पढ़ा है इंटरप्ट। इंटरप्ट क्या होता है, हमारा इंटरनल और एक्सटर्नल सिग्नल होता है विच मे डिस्टर्ब और alter the sequence of execution of processor. इसी तरह से इंटरप्ट को तीन तरह से क्लासीफाइड कर सकते हैं, hardware, software, maskable, non maskable, vector, non vector. Hardware यानी जो फिजिकली कनेक्टेड हो। हार्डवेयर होते हैं पाँच, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इनकी प्रायोरिटी ऑर्डर भी याद रखना। Trap 7.5, 6.5, 5.5, I N T R. Software interrupt कितने होते हैं हमारे पास, जीरो टू सेवन, यानी सॉफ्टवेयर इंटरप्ट कितने होते हैं आठ, आर एस टी जीरो से आर एस टी सेवन। मास्केबल का मतलब है जिनको कि इग्नोर या अवॉइड किया जा सकता है, नॉन मास्केबल यानी अगर एक बार ट्रिगर हो गए तो उनको फिर अवॉइड या इग्नोर नहीं किया जा सकता। और हमारे पास में एक ही है, वो है एग्जाम्पल ट्रैप का 8085 के अंदर, जो कि नॉन मास्केबल इंटरप्ट है। वेक्टर का मतलब है कि जो किसके पास स्पेसिफिक एड्रेस लोकेशन हो मेमोरी के अंदर, नॉन वेक्टर यानी जिसकी कोई मेमोरी लोकेशन डिफाइन नहीं हो। प्रायोरिटी की बात करें तो ये भी बात कर चुके हैं, ट्रैप 7.5, 6.5, 5.5, I N T R. बात करते हैं इनकी ट्रिगरिंग की। ट्रिगरिंग जो ट्रैप होता है वो दोनों होता है, लेवल ट्रिगर्ड बोट और एज ट्रिगर्ड। 7.5 होता है ओनली एज ट्रिगर्ड, और इसके अलावा बाकी जितने भी हो वो सारे के सारे क्या हैं, लेवल ट्रिगर्ड। अब बात करें कि भाई वेक्टर लोकेशन फाइंड आउट कैसे करें। वेक्टर लोकेशन फाइंड आउट करने का ये फॉर्मूला है कि जो भी आपको आर एस टी एन है उसको मल्टीप्लाई बाई करो 8 से, वो आ जाएगा डेसिमल के अंदर, डेसिमल को फिर हेक्स में कन्वर्ट कर दो बाई डिवीजन, तो ये आ जाएगा हमारा vector location. Interrupt service routine क्या होता है कि जब भी कोई इंटरप्ट अगर आता है तो एक प्रोग्राम होता है जो कि मस्ट होता है एग्जीक्यूट होना, तो उस प्रोग्राम को हम क्या बोलते थे, उसके करस्पॉन्डेंस I S R. Important instruction की बात करें तो ई वन का यानी एनेबल इंटरप्ट, डी वन यानी डिसेबल इंटरप्ट, सिम का मतलब सेट इंटरप्ट मास्क, रिम का मतलब रीड इंटरप्ट मास्क, और रिम हमारा क्या क्या बताता है, स्टेटस ऑफ पेंडिंग इंस्ट्रक्शन बताता है। इसी तरह से सिम क्या करता है, use to mask the interrupt और मेक देम अवेलेबल। तो ये थी हमारे इंटरप्ट के बारे में कंप्लीट जानकारी। इसके बाद में जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा उसके हम बात बात करेंगे ऑपकोड यानी इंस्ट्रक्शन फॉर्मेट के बारे में बात करेंगे। ऑपकोड क्या होता है, ऑपरेंड क्या होता है, वन बाइट क्या होता है, टू बाइट क्या होता है, ये सारी चीज़ें हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे next lecture. Okay, thank you.